अब सवाल उठता है कि क्या कारण है कि जंतु चलते हैं जबकि सांप रेंगते हैं, मछलियां तैरती हैं, क्या कारण है? उनके विशेष अंग। तो चलिए शुरुआत करते हैं मानव अंग से। मानव शरीर और उनकी गतियों के बारे में आज हम जानेंगे एवं गतियों के बारे में। तो कहते हैं कि सबसे पहले ना आपको ना अपनी शरीर के बारे में जानना जरूरी है। देखो, आप किसी प्राणी के बारे में जानना चाहते हो, आप मछली के बारे में जानना चाहते हो, आप कबूतर के बारे में जानना चाहते हो, आप सांप के बारे में जानना चाहते हो, आप शुतुरमुर्ग के बारे में जानना चाहते हो, पर पहले आपको खुद के बारे में जानना बहुत जरूरी है। तो चलिए खुद के बारे में जानते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं बेटा, आप लोगों को अगर बोला जाए कि भैया बॉल फेंकना है, ठीक है, मेरी बात सुनना ध्यान से, आपको बोला जाए बॉल फेंकना है तो बॉल को आप ऐसे करके ऐसे फेंक देते हो, या फिर बॉलर को बॉल फेंकते हुए देखा होगा, भागता भागता आता भागता भागता आता, हाथों को ऐसे करके पीछे घुमाता है और ऐसे लाकर ऐसे डालता है। ये हाथ बेटा उसका पूरा पीछे से आकर आगे तक गोल घूम जाता है, ऐसे कुछ। उसके बाद बेटा ये हाथ दायां बायां ये भी शिफ्ट हो जाता है, ऊपर नीचे भी शिफ्ट हो जाता है। तो हमारे कंधों में एक विशेष प्रकार की जॉइंट होती है, यानी कि संधि होती है, जिसकी वजह से हम आसानी से इसे चारों तरफ घुमा फिरा सकते हैं। ऐसे बेटा हमारे पैरों में भी होता है, आप दो पैरों को ऐसे खोल सकते हो, है ना, आप दो पैरों पर आगे की तरफ रख के पैरों को बैठ सकते हो, पीछे की तरफ रखकर आप उसमें दूसरे को योगासन वगैरह कर सकते हो। आप लोग योगासन तो करते ही होंगे, नहीं करते बेटा तो करना शुरू करो। योगासन शरीर के लिए बहुत अच्छा होता है, आपकी मांसपेशियां मजबूत होती हैं, हड्डियों में जान आती है और जो मन के अंदर आप कह सकते हो एक स्फूर्ति आ जाती है, आपके शरीर के अंदर थकान जो होती है वो दूर हो जाती है। तो वही कह रहा है क्या कि आप बॉल फेंकते वक्त, हॉकी खेलते वक्त या अन्य खेल खेलते वक्त आप शरीर के विभिन्न अंगों का प्रयोग करते हैं। आप भागते हैं, दौड़ते हैं, उछलते हैं, फेंकते हैं। तो इस तरीके से आप अलग-अलग प्रकार के अंगों का इस्तेमाल करके हम गति करते हैं, ऐसे कुछ। अब कहते हैं क्या, जबकि कुछ ऐसे अंग होते हैं जो हिलते डुलते ही नहीं है, कुछ ऐसे अंग भी हैं जो हमारे शरीर के अंदर हिलते डुलते ही नहीं है। जैसे कि अगर आप नोटिस करें तो हमारे शरीर का जो जबड़े से ऊपर वाला हिस्सा होता है, यानी ये हिस्सा, ये हिस्सा नहीं हिलता है, इसके नीचे का हिस्सा हिलता है, नीचे वाला जबड़ा हिलता है आपका, ऊपर वाला नहीं हिलता है। क्या रीजन है, क्या वजह है? सिंपल सी चीज है, ये फिक्स होते हैं, ये हिलने डुलने के लिए बने ही नहीं है। आप अपनी गर्दन को हिला सकते हो, मोड़ सकते हो, ऐसे मोड़ सकते हो, ऐसे मोड़ सकते हो, पर अपनी गर्दन को चारों तरफ नहीं घुमा सकते हो जैसे आप हाथों को घुमा पा रहे थे। तो कहीं ना कहीं हमारे शरीर के विभिन्न अंगों के अंदर गति भी सीमित है। यानी कि अगर मैं कहता हूं हाथों को मैं आगे पीछे चारों तरफ घुमा पा रहा हूं, गर्दन को मैं ऐसे ऐसे आगे पीछे कर पा रहा हूं, लेकिन पूरा नहीं घुमा पा रहा। क्यों? क्योंकि इसके अंदर पाए जाने वाले जो जॉइंट है बच्चों, जिसे आप कहते हैं हिंदी में संधि, वो अलग-अलग प्रकार के होते हैं। तो कहते हैं एक क्रियाकलाप करेंगे, क्रियाकलाप नंबर एक।
आप अपने मित्र को बोलिए, ध्यान से सुनना मेरी बात, आप अपने मित्र को बोलिए, क्या करेगा, हाथ को ऐसे फैला लेगा जैसे कि चित्र में दिखाया गया है। और आप किसी भी लकड़ी, पाइप की सहायता से उसको सीधा करके रस्सी से यहां बांध दोगे और यहां बांध दोगे। अब आप अपने दोस्त को बोलिए कि अपने हाथ को मोड़ कर दिखाए, मोड़ कर दिखाए, ऐसे मोड़ कर दिखाए, नहीं मोड़ सकता भाई वो, उसके अंदर इतनी ताकत होगी कि हाँ वो अगर उस लकड़ी को तोड़ पाए तो मुड़ जाएगा, लेकिन अगर इतनी ताकत नहीं होगी तो वो मोड़ नहीं पाएगा। अब इस चीज से क्या पता चल रहा है कि हमारे शरीर के अंदर अलग-अलग हड्डियों के बीच में कुछ जोड़ होते हैं जिनकी वजह से हम इन्हें मोड़ पाते हैं, घुमा पाते हैं। समझ में आ रहा है? यही जोड़ अगर ना होते, पूरा शरीर एक ही हड्डी से बना होता, तो क्या लगता है मैं इतने आसानी से जो हिल डुल कर आपको पढ़ा पा रहा हूं, समझा पा रहा हूं, क्या मैं ऐसा कर पाता? क्या मैं बोल पाता? या क्या आप लोग बोल पाते? नहीं कर पाते ऐसा। इसका मतलब क्या हो गया कि हमारे शरीर के अंदर हड्डियों की बहुत सारी संरचना है और ये संरचनाएं आपस में जुड़ी होती हैं संधि के द्वारा, आबंध के द्वारा, जोड़ के द्वारा, और इन आबंधों में उपास्थियां पाई जाती हैं। यानी हमारी हड्डियां जिसे आप अस्थियां कहते हैं, उनको जोड़ने के लिए छोटे-छोटे से हिस्से होते हैं जिन्हें हम कहते हैं उपास्थि। तो हड्डियों को जोड़ने के लिए उपास्थि का प्रयोग किया जाता है और ये उपास्थि बहुत जरूरी होते हैं। तो इनके बारे में और आगे हम डिस्कस करेंगे। तो कहते हैं क्या कि गति के बारे में हम जानेंगे। गर्दन, गर्दन को देखो आप, क्या पूरी तरीके से घुमा पा रहे हो? नहीं, ये अंशतः घूमता है, थोड़ा बहुत घूमता है, इधर घुमा सकते हो, इधर घुमा सकते हो, आगे पीछे कर सकते हो, पर अगर आप ऐसे घुमाओ तो मैं इतना ही घुमा पाऊंगा, इससे ज्यादा नहीं घुमा पाऊंगा मैं। इससे ज्यादा घुमाने के लिए मुझे गर्दन के साथ साथ मुझे कमर को भी मोड़ना पड़ेगा ऐसे, और इसके ज्यादा, इससे ज्यादा अगर पूरा, पूरा का पूरा पीछे घूमना है तो मेरे पैरों को भी घुमाना पड़ेगा। तो कुल मिलाकर बात यह है कि हमारे शरीर के अलग-अलग अंगों के अंदर कुछ सीमाएं हैं, कुछ जो है वो आगे की तरफ झुक सकते हैं, कुछ नहीं झुक सकते हैं, कुछ उठा सकते हो, कुछ नहीं उठा सकते हो। तो ऐसे बेटा ये क्रियाकलाप आपको करना है। आप अपनी गर्दन को देखिए, क्या आप घुमा पा रहे हैं? हाँ घुमा पा रहे हैं, ठीक है, तो हाँ लिखेंगे, यहाँ हाँ लिख देंगे। क्या कलाई, कलाई को आप घुमा पाते हैं? पूरी तरीके से घूम जाता है क्या? हाँ, ऐसे रखो और ऐसे करके पूरा घूम जाता है, ये आगे पीछे दाएं बाएं ऐसे करके मुड़ जाता है, ये पूरा घुमा पा रहे हैं हम, है ना भाई, पूरा कर पा रहे हैं। तो सिंपल सी बात है, ये कलाई आ जाएगा हाँ में, यहाँ पर पूर्णतया में। उंगलियों के बारे में क्या ख्याल है? उंगलियों को आप आगे कर सकते हो, पीछे मोड़ सकते हो, ऐसे नहीं मुड़ता ये, ये रुक गया, ऐसे नहीं मुड़ता, तो ये अंशतः में आ जाएगा। क्या हम इसे झुका सकते हैं? झुका सकते हैं। क्या हम इसे उठा सकते हैं? उठा सकते हैं। घुटने के बारे में क्या ख्याल है? पूरी तरीके से नहीं घूमता भाई, ये एक ही डायरेक्शन में घूमता है। आप घुटने को ऐसे मोड़ सकते हो, खोल सकते हो, मोड़ सकते हो, लेकिन अपने घुटने को आप ऐसे नहीं मोड़ सकते हो। तो वही कहना चाह रहा है कि आप जैसे जैसे कर सकते हो उसके आधार पर देखिए। अगर आप पूरी तरीके से घुमा पा रहे हैं, 360 का कोण बना पा रहे हैं, तो पूर्णतः आ जाएगा।
अगर आप कुछ घुमा पा रहे हैं तो आप अंशतः लिखेंगे, यानी कि कुछ तौर पर। उसके बाद अगर आप झुका सकते हैं तो झुकता हुआ लिख देंगे, उठा सकते हैं तो उठता हुआ लिख देंगे। क्या आप बिल्कुल भी नहीं झुका सकते, नहीं उठा सकते तो बिल्कुल गति नहीं करता, इस पर हाँ लिख देंगे या टिक कर देंगे। ठीक है, तो इन सब में से किसी एक पर ही हाँ करते हुए आपको पूरा भर लेना है। जैसे भुजा के बारे में ख्याल कह रहा है, भुजा, भुजा हम चारों तरफ घुमा सकते हैं, कह रहे हैं ना पूर्णतः घूमता है। हाँ, भुजा मतलब होते हैं बाजू, ये पूरा घूम जाता है आगे पीछे सारा। कोहनी, कोहनी बेटा अंशतः घूमता है, सिर्फ यही आ जाएगा। सिर के बारे में क्या ख्याल है, अंशतः घूमता है, पूरा कहाँ घूमता है, है ना। बल्कि सिर तो घूमता भी नहीं है, गर्दन घूमती है भाई, सिर तो अपनी जगह पर रहता है। हमें सिर को घुमाने के लिए किसकी जरूरत पड़ती है, गर्दन की। तो बल्कि सिर में हम डाल देंगे ये तो गति नहीं करता। तो इस तरीके से आप ये भर लोगे अपने हिसाब से, ठीक है।